तो नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर अपन बात करेंगे b love network के बारे में। b love network के अंदर जब सेकंड I T O आएगा तो आपको b love tokens को कैसे परचेज करना रहेगा xchangeon से गाइस। अब गाइस यहाँ पर मैं बात करूंगा xchangeon से आप b love tokens को कैसे परचेज करेंगे। तो अपन सबसे पहले यहाँ पे xchangeon को ओपन करेंगे। गाइस यहाँ पर वीडियो को आपको पोर्ट्रेट कर लीजिएगा, क्योंकि मैं यहाँ पे अपना मोबाइल स्क्रीन पे रिकॉर्ड करके यहाँ पे मोबाइल स्क्रीन आपके मोबाइल स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, इसलिए इस, इस वीडियो को आप पोर्ट्रेट कर लीजिएगा ताकि आपको अच्छा दिखे और क्लियर दिखे, सब कुछ आपको समझ में आ जाए। यहाँ पर मैंने ओपन कर लिया xchangeon को। ओपन करने के बाद में आपको इसके अंदर b love tokens को परचेज करना है तो यहाँ पर प्रोफाइल वाला ऑप्शन पर क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही आप प्रोफाइल वाला ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा E I E O launch pad, आपको सिंपली से इस पर क्लिक करना होगा। Then यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा first I T O phase one, I T O phase one. तो फेस वन I T O आया था जनवरी के अंदर, तो उस समय लोगों ने यहाँ से बहुत सारे b love tokens को परचेज कर लिया था और सारे b love tokens अभी देख सकते हो अभी सोल्ड आउट है गाइस। अब जब भी सेकंड I T O आएगा तो सेकंड I T O आएगा सेकंड मई को। जब भी सेकंड I T O आएगा तो आपके सामने यहाँ पे सेकंड पेज पेज सेकंड लिखा हुआ आ जाएगा। उस पर यहाँ पर एक बटन आएगा, उस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा परचेज टोकन का, इस पर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको अपनी करेंसी सिलेक्ट करनी होगी। यहाँ पर बी यू एस डी बताया जा रहा है, आप चाहो बी यू एस डी से भी परचेज किया जाता है और बी एफ I से भी परचेज कर सकते हो गाइस। जी हाँ गाइस, बी यू एस डी से भी परचेज कर सकते हो और बी एफ I C से। यहाँ पर बी यू एस डी ऑप्शन आ रहा है तो बी एफ I C क्यों नहीं आ रहा है, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, बैक जाना होगा और ये जो सेकंड वाला पेज है इस पर आपको क्लिक करना होगा। ये है बी एफ I C का और ये है ये है बी यू एस डी का। तो गाइस इस तरह से आपको ध्यान में रखना होगा। इस पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर परचेज टोकन पर क्लिक करना होगा, यहाँ पर आएगा बी एफ I C. Guys आपने देखा होगा पहले बी यू एस डी आ रहा था फर्स्ट वाले पेज पे और सेकंड वाले पेज पे बी एफ I C आ रहा है। यहाँ पर आपकी करेंसी सेलेक्ट करनी पड़ेगी आपको और यहाँ पर एक blv की बी एफ I C लगेगा zero point zero zero six nine B F I C लगेगा। यहाँ पर आपको अपना अमाउंट डालना होगा, मतलब एक बी एफ I C के आपको b love tokens purchase करने हैं तो यहाँ पर चौदह सौ इकतालीस b love tokens आ चुके हैं। अब यहाँ पर आपको टर्म्स एंड कंडीशन पर क्लिक करना होगा, यहाँ पर एग्री पे आपको क्लिक करना होगा, then यहाँ पर एग्री पे क्लिक करना है। Then यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे आपके जो B F I C amount डाल दिया है आपने और कॉइन्स रिसीव होंगे इतने। यहाँ पर आपको परचेज now पे क्लिक करना होगा। यहाँ पर अभी सारे सोल्ड आउट है इसलिए ये बटन शो नहीं हो रहा है। जब भी सेकंड आइटम आएगा तो यहाँ पर शो हो जाएगा। उसके बाद में परचेज now वाले बटन पर क्लिक करके आपको अपना b love tokens को परचेज कर लेना होगा गाइज। तो गाइज अगर आप बी यू एस डी से परचेज करना चाहते हो तो ये फर्स्ट वाले पेज पे क्लिक करके यहाँ पर आपको परचेज टोकन पे क्लिक करना होगा। Then यहाँ पर आपको अपनी करेंसी बी यू एस डी को सिलेक्ट करना होगा। यहाँ पर एक b love tokens पड़ेगा zero point zero one two B U S D का और यहाँ पर आपको अपना अमाउंट डालना होगा, कितने डॉलर के आप यहाँ पर b love tokens को परचेज करना चाहते हो। तो मैं यहाँ पर बीस बी यू एस डी डाल देता हूँ। Then यहाँ पर बीस बी यू एस डी का टोकन्स मिलेगा आपको सोलह सौ b love tokens. यहाँ पर आपको फिर से वही प्रोसेसिंग करनी है, टर्म्स एंड कंडीशन वाले बटन पर क्लिक करना, एग्री पे क्लिक करना, then agree वाले बटन पर क्लिक करके यहाँ पर आपको परचेज now वाले बटन पर क्लिक करना होगा। उसके बाद में आपके जो b love token है वो परचेज हो जाएंगे। तो गाइस इस तरह से आपको xchangeon से b love tokens को परचेज करना रहेगा गाइस। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।